Dosto, आप सभी में से बहुत के पास एंड्रॉयड फ़ोन ज़रूर होंगे और वो किसी न किसी माध्यम से हैंग ज़रूर कर रहा होगा, चाहे वो software से हैंग करता हो या फिर आपका स्टोरेज फुल होने से हैंग करता हो, लेकिन हैंग ज़रूर कर रहा होगा। अगर आपका फ़ोन दो तीन साल पुराना हो गया तो ऑफकोर्स हंड्रेड एंड टेन percent आपका फ़ोन हैंग कर रहा होगा। अब देखिए हैंग क्यों करता है, इसके पीछे की क्या वजह होती है, इसके बारे में बताऊंगा आपको। लेकिन दोस्तों अगर आपका फ़ोन हैंग करता है तो उसको कैसे आप फिक्स करोगे, इसके बारे में एक बहुत ज़रूरी जानकारी जो मैं इस video में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, जब भी आप फ़ोन किसी शॉप या फिर ऑनलाइन से ऑर्डर करके घर पर मंगवाते हो, इसके बाद फ़ोन को कभी भी टाइम टू टाइम आप लोग अपडेट नहीं करते हो। अगर टाइम टू टाइम अपडेट नहीं करोगे तो फ़ोन का सिक्योरिटी भी धीरे धीरे ओल्ड होता ओल्ड होता रहता है। यानी कि जब आप फ़ोन खरीद के लाए उसके दो महीने बाद, पाँच महीने बाद, छः महीने बाद कंपनी वाले जो आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए आपके फ़ोन के सेटिंग के अंदर बोल, बोलता है कि आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर ओल्ड है, आप मतलब नया सॉफ्टवेयर आपको भेजा जाता है उसको इंस्टॉल करके अपडेट करने के लिए। लेकिन बहुत सारे भाइयों को अपडेट करने नहीं आता है। लेकिन सही तरीका क्या है अपडेट करने का, वो इस video में हम जानने वाले हैं। दोस्तों एक बात और बता दूं, आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा हैंग कर रहा है सॉफ्टवेयर अपलोड करने के सॉरी software update करने के बावजूद भी, तो आप अपने फ़ोन को एक बार HARD RESET कर लो या फिर फैक्ट्री डाटा रीसेट कर लो। फैक्ट्री डाटा रीसेट करने से पहले आपके फ़ोन के अंदर के जितने भी फ़ोटो वीडियो है वो सबको बैकअप कर लेना है, किसी अदर फ़ोन में इसके बाद करना है, ठीक है। अभी दोस्तों हम बात करते हैं कि अपने फ़ोन को किस तरीके से आप अपडेट करोगे ताकि आपका फ़ोन लेटेस्ट सिक्योरिटी में चला जाए और आपका फ़ोन कभी किसी भी माध्यम से हैक वगैरह भी ना हो, क्योंकि बहुत सारे हैकर जो है ना, मतलब फ़ोन का सिक्योरिटी टाइट नहीं रहता तो हैक कर लेता है ना किसी न किसी माध्यम से, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम आते हैं सेटिंग के अंदर। फ़ोन के अंदर कोई भी सेटिंग देखो, आपका कोई भी ब्रांड का फ़ोन हो, आपको सिंपली सेटिंग के अंदर आना है, ठीक है। अब खोजना है दो से तीन बातें कहाँ कहाँ। देखो सबसे पहले तो ऊपर में देखो, अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो ऊपर में अबाउट फ़ोन दिख रहा होगा, या फिर आपको ऊपर में कुछ भी दिख रहा है ना सॉफ्टवेयर या फिर कुछ भी, अगर कुछ नहीं दिख रहा है ना तो यहाँ सर्च बटन बटन जरूर दिख रहा होगा, ठीक है। और सर्च में आप जो है ना अपडेट टाइप कर देना, ठीक है। अपडेट सिंपली अपडेट लिखोगे ना तो अपडेट लिखने के बाद जो है ना देखो software update नाम से एक आपको ऑप्शन आएगा, software update या फिर फोन mobile update या फिर आ, आ, मतलब सिस्टम अपडेट, इस तरीके से जो है ना आपको आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मेरे केस में जो है ना software update आ रहा है। जैसे हम software update पे क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पे देख सकते हो वर्जन अप टू डेट, यानी कि ये फ़ोन जो है ना अप टू डेट है। मैंने इस फ़ोन का software update कर दिया। अगर ये फ़ोन अप टू डेट नहीं रहता ना तो यहाँ पे बताता एक जी बी दो जी बी और नीचे डाउनलोड का ऑप्शन आता है। तो हम क्या करते हैं, पहले डाउनलोड करते फाइल को और इंस्टॉल करते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे ज़रूरी बात, जब आप इंस्टॉल करोगे तो आपके फ़ोन का बैटरी चार्ज होना चाहिए। अगर आपका फ़ोन का बैटरी फुल चार्ज नहीं है, अगर फिफ्टी परसेंट से ऊपर नहीं है, तो अपने फ़ोन को पहले चार्ज कर लो एंड इसके बाद जो है ना सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल करो, ठीक है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे भाइयों को जो है ना पता नहीं चलेगा, सर्च बटन नहीं रहेगा, तो उसको क्या करना है, नीचे आना है और अबाउट डिवाइस रहेगा, अबाउट डिवाइस पे क्लिक करोगे ना तो इस तरीके से आएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखना अपने हिसाब से सिस्टम अपडेट कहीं भी रहे या फिर software update, तो उस पर क्लिक करना। अदरवाइज देखो मेरा जो वन प्लस का है तो हम ऑक्सीजन ओएस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखो चेकिंग अपडेट आ रहा है और वही ऑप्शन खुल के आ रहा है, ठीक है। अगर इससे भी अगर नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ देखो एक और ऑप्शन I think रहता है, तो एडिशनल सेटिंग, एडिशनल सेटिंग में आते हैं। तो एडिशनल सेटिंग में आने के बाद देखो सिस्टम सर्विस में आते हैं, देखते हैं यहाँ से नहीं होगा। तो बेसिकली मिला जुला के बात ये हुआ कि आपको जो है ना दो मेथड से, एक सर्च से और यहाँ पे एक अबाउट, अबाउट सेक्शन में जाकर के आप फ़ोन के अबाउट सेक्शन में भी रहता है software update का ऑप्शन, ठीक है। तो ये सब तरीके से जो है ना अपने फ़ोन को एक बार अपडेट कर लेना अगर आपका phone update नहीं है तो। लेकिन ज़्यादा एमबी का जो अपडेट रहेगा यानी कि जीबी में रहेगा अपडेट, तो आपको अपने वाईफाई को कनेक्ट करना, अपने फ़ोन के वाईफाई को किसी भी पर्सन के हॉटस्पॉट से अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है एंड इसके बाद फाइल को डाउनलोड करना है। और इंस्टॉल करने से पहले एक सबसे ज़रूरी बात है, आपको अपने फ़ोन का बैटरी चार्ज रखना है, तब जाकर के आप सीधा इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना। और एक और सबसे ज़रूरी बात है, जैसे इंस्टॉल बटन पे क्लिक करोगे आपका फ़ोन हो जाएगा स्विच ऑफ और आपको जो है ना वेट करना होगा। देखो कितना देर, दो से चार मिनट, आप पाँच मिनट भी वेट करना, छः मिनट दस मिनट तक वेट करना, आपको कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं करना है। अदरवाइज कोई भी एक्स्ट्रा एक्टिविटी करोगे, आप फ़ोन को स्विच ऑफ करोगे, बटन को प्रेस करोगे उस दौरान, तो आपका फ़ोन मतलब कि डेड होने का चांस रहता है, यानी कि फ़ोन डेड भी हो सकता है। तो एक्स्ट्रा छेड़खानी नहीं करना है फ़ोन में, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। वीडियो कैसा लगा है लाइक कर दीजिए, चैनल पहली बार हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में यूनिक टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।